दोस्तों, पैसों की ज़रूरत हर किसी को होती है, लेकिन पैसों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत उस व्यक्ति को होती है जिसके पास कुछ भी नहीं होता। ना तो कोई बड़ा कारोबार होता है, ना ही खुद का घर। वैसे दोस्तों, ये बात सुनने में शायद थोड़ी सी अजीब लगे, लेकिन ये सच है, क्योंकि कई बार ऐसे हालात में भगवान अजूबे भी कर देते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही लोगों से मिलवाने जा रहे हैं, जिनके पास रहने को घर तक नहीं था, पर एक lottery लगने के बाद उनकी पूरी दुनिया पलट जाती है। सबसे पहले हम आपको मिलवाने जा रहे हैं माइकल इन्फोर्स से। दोस्तों, ये अमेरिका के कोलोराडो में रहने वाले एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी किस्मत कई बार बदली। पहले ये एक बिजनेसमैन हुआ करते थे, लेकिन बिजनेस में काफी ज्यादा नुकसान होने के बाद ये बेघर हो गए। यहाँ तक कि इनका इनके पत्नी के साथ तलाक भी हो गया। छह सालों तक इनके पास रहने के लिए घर तक नहीं था, लेकिन इस हालात में भी ये रेगुलर lottery टिकट खरीदते रहे और एक बार फिर इनकी किस्मत बदल गई, जब आठ लाख चालीस हजार में से केवल एक चांस में ही lottery को जीता जा सकता था और वो उसे जीत भी गए। इस lottery में इन्हें पांच लाख डॉलर मिले, यानी तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए मिले और ये lottery टिकट इन्होंने केवल दस डॉलर में खरीदा था। दोस्तों, जब इतने सालों के बाद माइकल के हाथ में इतने सारे पैसे आए तो माइकल ने कोई फिजूल खर्ची नहीं की, बल्कि इन्होंने कहा कि ये बीस साल से खोई हुई अपनी बेटी को ढूंढना चाहते हैं और ये सारे पैसे भी उसी को देंगे, जो कि अपने आप में काफी अनोखी बात है। एमिली रेस। दोस्तों, अब हम आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रहे हैं जो पूरी तरीके से ड्रग्स के चंगुल में फंस गई थी। जी हाँ, एमिली अपना सब कुछ खोने के बाद रास्ते पे आ गई थी और उन्होंने ड्रग्स लेना शुरू कर दिया और ये बुरी तरीके से नशेड़ी बन गई, जिसके बाद इन्होंने तरह तरह के पागलों वाली हरकत करना शुरू कर दिया और इसी वजह से पुलिस ने इन्हें जेल में भी डाल दिया ताकि ये खुद को सुधार सकें। जब एमिली जेल से निकली तो इन्हें महसूस हुआ कि इस तरह तो वो अपनी सारी जिंदगी बर्बाद कर देंगी, इसीलिए इन्होंने एक homeless वुमेन सेंटर को ज्वाइन किया और धीरे धीरे ये वहां से ठीक होने लगी। अब जैसे ही ये थोड़ा थोड़ा होश में आ रही थी, इन्होंने lottery खरीदनी शुरू कर दी। आपको यकीन नहीं होगा कि कुछ ही दिनों के बाद इन्होंने दो लाख डॉलर की lottery जीत भी ली, जिसके बाद इन्होंने फैसला किया कि अब ये अपनी नई जिंदगी शुरू करेंगी। साथ ही साथ इन पैसों से इन्होंने अपने जैसी कई सारी बेघर महिलाओं की मदद भी की। ग्रैंड फ्रीमैन। दोस्तों, इसकी कहानी सच में आपको काफी हैरान कर देगी, क्योंकि जिस जुआ खेलने की आदत ने इन्हें जमीन पे ला दिया, उसी आदत ने इन्हें ऊंचाई पर भी पहुंचा दिया। जी हाँ, ये नेवादा के रहने वाले हैं जहां किसी भी तरह की lottery नहीं लगती, इसीलिए इन्होंने लास वेगस जाने की सोची, जहां पे इन्होंने कैसीनो पे खूब सारा पैसा लगाया और कुछ ही देर में इन्होंने कैसीनो में अपनी पूरी जिंदगी की कमाई लुटा दी। हालांकि ये शुरू से जुआ खेलते थे, लेकिन लास वेगस में खेलने के बाद इनके पास कुछ भी नहीं बचा और इन्हें मजबूरन सड़कों पे रहना पड़ा। कई दिनों तक सड़कों पर रहने के बाद इन्होंने अपनी जिंदगी का आखिरी जुआ खेलने का सोचा, जिसके बाद ये कोलंबिया के lottery टिकट शॉप पहुंचे।
और वहाँ से दो बची हुई lottery खरीद ली, जिसकी कीमत केवल दो डॉलर थी। खुशकिस्मती से इनकी दोनों lottery निकल गई। हालाँकि एक में केवल इन्हें आठ डॉलर मिले, जबकि दूसरे में इन्हें एक लाख अस्सी हजार डॉलर मिले, जिसने इनकी पूरी जिंदगी बदल दी। वेक्टर हेरारा, अमेरिका के फ्लोरिडा का मेमानी शहर काफी सुंदर है, लेकिन यहाँ पे बहुत ज्यादा गर्मी भी पड़ती है और एसी के बगैर यहाँ गुजारा करना काफी मुश्किल है। वेक्टर हेरारा नाम के शख्स का अपनी पत्नी के साथ तलाक हो गया और वो मियामानी के एक छोटे से घर में रहने के लिए मजबूर हो गया। उसके साथ उसका एक छोटा बेटा भी रहता था। उसके पास पैसों की काफी कमी थी, इसीलिए उसके घर में एसी भी नहीं लगी थी। एक रात इतनी ज्यादा गर्मी पड़ी कि उसे गर्मी बर्दाश्त नहीं हो पाई और रात में ही वो एक सुपरमार्केट में बर्फ खरीदने के लिए चला गया। यहाँ इसने एक lottery टिकट देखा और बर्फ की जगह उसे खरीदने का फैसला किया। आपको बता दूं कि केवल पाँच डॉलर के lottery टिकट पे उसने ढाई लाख डॉलर जीत लिए, जो तकरीबन एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए के बराबर थे। उस रात वो अपने बेटे को लेके एक होटल में रुका और एसी की हवा में चैन की नींद सोया। अगले ही दिन इसने एक बड़ा घर भी खरीद लिया। Eric from magic of Rahat. दोस्तों, हम अगर एरिक की बात करें तो इन्होंने lottery टिकट नहीं जीता है, पर ये एक यूट्यूब चैनल मैजिक ऑफ राहत में आने के बाद पूरी तरीके से बदल गए, जहां जब इन्हें राहत ने सड़कों पे पड़ा हुआ देखा तो उसने इन्हें एक lottery टिकट दे दी और उसके साथ एक हजार डॉलर दिए ताकि वो ऐसा महसूस कर सके कि उसने lottery टिकट जीता है। हालांकि इस पैसों से एरिक ने जरूरी सामान खरीदा ताकि वो कुछ दिनों के लिए सड़कों पे बेहतर जिंदगी जी सके और बचे हुए पैसे उसने राहत को वापस कर दिए। एरिक की इसी बात को देख के जब ये वीडियो इंटरनेट पे अपलोड की गई तो लोगों ने बहुत प्यार दिया। साथ ही कई सारे लोगों ने इन्हें पैसे भी डोनेट किए, जहां डोनेशन चौवालीस हजार डॉलर तक पहुंच गई और इन पैसों से एरिक ने एक साल का रेंट देके घर लिया, साथ ही कुछ जरूरी सामान भी खरीद लिया। स्टीव बोरिक। अच्छा चलिए मान लीजिए कि आप यूं ही कहीं जा रहे हो और अचानक से आपने एक lottery टिकट खरीद लिया, सिर्फ ये जानने के लिए कि आखिर इसमें क्या होता है और ये कैसे काम करता है। लेकिन आपकी किस्मत अच्छी होती है और आप पहली बार में ही पच्चीस हजार डॉलर जीत जाते हैं, तो आप इन पैसों का क्या करेंगे? गाड़ी खरीदेंगे, जमीन खरीदेंगे या फिर कुछ और? दोस्तों आप चाहे कुछ भी लें, लेकिन स्टीव को पैसे जीतने के बाद भी पैसे उनके हाथ नहीं लगे, जिसकी सबसे बड़ी वजह इनकी गरीबी थी। जी हाँ, सड़कों पर रहने की वजह से ये अपना बर्थ सर्टिफिकेट और पासपोर्ट खो चुके थे और बिना आईडी के इन्हें lottery के जीते हुए पैसे नहीं मिल सकते थे। इसी वजह से ये काफी दिनों तक परेशान रहे। हालांकि lottery टिकट क्लेम करने की लास्ट डेट क्रिसमस की थी, इसी वजह से जब इन्होंने अपनी कंडीशन बताई तो एक न्यूज रिपोर्टर ने इनकी मदद की ताकि ये अपना बर्थ सर्टिफिकेट बनवा सके और lottery का पैसा ले सके। अच्छी बात यह है कि अंत में जाके इन्हें इनके पच्चीस हजार डॉलर मिल गए। लॉस्ट लो। दोस्तों अब जो हम आपको स्टोरी बताने जा रहे हैं इसमें सबसे ज्यादा पैसे जीते गए हैं। जी हाँ, पिछले छह सालों से ये व्यक्ति सड़कों पे रह रहा था और अपनी शराब पीने की आदत को छुड़वाने में लगे हुए थे।
वैसे तो ये हर बार सोचते थे कि ये कोई बड़ा काम करेंगे और अपनी ये बेघर वाली जिंदगी छोड़ देंगे, लेकिन हर साल कुछ न कुछ कारणों की वजह से इन्हें सड़कों पे ही रहना पड़ता। एक दिन इन्होंने सोचा कि बस अब ये अपने बचे हुए पैसे से lottery खरीदेंगे। इन्होंने अपने lottery के नंबर को कुछ इस तरह से बनाया था कि अगर उन सभी नंबरों को प्लस कर दिया जाए तो 24 बनेंगे। इन्होंने वैसा ही किया, लेकिन इन्हें ये नहीं पता था कि जो lottery ये खरीदने जा रहे हैं ये उनकी पूरी जिंदगी बदल देगी। आपको बता दें कि इन्हें ढाई मिलियन डॉलर की lottery निकली, जिनकी कीमत तकरीबन साढ़े अठारह करोड़ भारतीय रुपए होते हैं। क्रिस्टल नेल्सन, दोस्तों इनकी स्टोरी आपको इमोशनल कर देगी क्योंकि ये डेली न्यूज़पेपर बेचने का काम करती थी और फिर अपने दोस्त के साथ ट्रक में सो जाती थी। हालांकि इन्हें एक दिन पचास हजार डॉलर की lottery निकल गई। इतनी बड़ी lottery निकलने के बाद भी इन्होंने पैसे को खर्च नहीं किया। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा क्यों? तो दोस्तों आपको बता दूं कि क्रिस्टल अपना सारा पैसा अपने भाई को देना चाहती थी ताकि उससे वो कार खरीद ले और घर का खर्चा चलाए, जिससे आगे चल के उनके घर की कंडीशन अच्छी हो सके।